कोरोना वाइरस ने हर जगा अपनी पकड मर्चपूत बना रखे हैं। देश में कई राज़र में कोरोना के मामले फिर सी तेजी से भढ़ने लगे हैं। बीती कुछ दिनों में बॉल्लिवूड और टीवी इंडस्टी के कई सितारे कोरोना से संकर मित पाए गए हैं। ऐसे में अब टीवी इंडस्टी के जाने माने शो कसौटी जिंदगी के टू की लीड अक्रस एरिया अगरवाल भी इस वाइरस की चपेट में आ गए हैं। करा कि सभी उम्र के लोगों के बीच काम कर रहे हैं तो साबधान रहना ठीक है। मेरा मन नहीं चाहता है कि अपनी जाच करवाँ। करोना वाइरस से इफेक्ट होने के बाद एक्टरस ने बताया कि पिछले कुछ घंटों में उन्होंने अपने सोंगनी की शक्ती भी खो दी है। उन्होंने बताया कि मैं खुद को कमजोर महसूस कर रहे हूँ और सोंगनी की शक्ती खो चुकी हो। कुछ भी सोंग नहीं पाना थोड़ा अजीब है। मैंने अपनी कमरे में खुद को क्वारंटीन कर लिया है। मैं विटामिन C, जिंक ले रही हूँ और स्टीम इनिलेशन ले रही हूँ। उन्होंने आगी कहा कि मैं अच्छी तरह से हाइडरेटेड महसूस कर रही हूँ। इसके साथ ही मैं ख्याल हो रख रही हूँ। और जितना संभव हो उतना आराम कर रही हूँ। मैं अपने परिवार से डिजिटल रूप से जुड़ी हूँ। जो मुझे प्यार का एहसास करवा रही है। कुछ दोस्ती भी मजबूत हो रही हैं मेरे पास अपने दोस्तों के साथ चैट करने का और खोई हुए समय को पकड़ने का पूरा समय है। हालकि मजबूर होकर मैं इस प्रेक का इस्तमाल अराम करने के लिए कर रही हूँ। भले ही मैं सेट पर वापस जाना चाहती हूँ। लेकिन इस समय को और अपने जीवन को शान्त करने में उप्योप करना चाहती हूँ। जब आप COVID-19 से संक्रमित हो जाते हैं तब आपके मांसिक स्वास्ते पर असर पड़ता है। मैं सभी से निवेदन करती हूँ, अपने मांसिक स्वास्ते खवी ख्याल रखे। वही अगर एरिया अगरवाल की वर्ट्फरंड की बात करें तो वो टीवी की जानी मानी आक्ट्रस हैं। वो कसोटी जिंदगी के टू के अलावा प्रेम बंदन और क्या हार मिस्टर पंचाल में भी नजर आ चुकी हैं। विर रिपोर्ट एट्वन्टिफूर अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें। और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। ताकि आप इंटर्टेंट्मेंट की कोई भी खबर मिस्ट ना करें। चाहे बॉलिवड और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल। बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग। फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंटुवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार इंटर्टेंट्मेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है E24।